है गाईज नमस्ते विल्कम टो माई चैनल गाईज मैं आपके साथ आज नहीं रेसीपी सेर करने जा रही हूँ जो है एक फिस करी रेसीपी समर स्पीसल है कम मसलों के साथ बनने वाला है चलिए चलते हम अपनी रेसीपी की तरफ मैंने यहाँ पर लिया है एक के जिफिस अब मैं मैंने इसको साफ करके लेके आए हूँ धो के मैं यहाँ पर डालने वाले हूँ एक स्पून हल्दी टर्मरी कौडर बोल मैं इस भी डालने वाले हूँ नमक अपरू कर दो लाए है एए एए है साथ को अच्छा आप अच्छाए तरफ आप आप हम लिए है प्राइए आप मैं ने इस को चमच के हैं आप तरफ इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, अगर चम्मत से ना हो तो आप हैंड के भी उज़ कर सकते हैं, तो अपने हाथों से भी कर सकते हैं, अब मैं इसको करने जारी हो फ्राए, फिस फ्राए मैंने जो पहले डाले थे, फिस के उसको मैंने फ्राए करके निकाल दिया है इस तरह से, इसको ज्यादा भी फ्राए ने करना है, कुपि अच्छा नहीं होता है ज्यादा फ्राए के बाद, और मैं सारे फिस को इसी तरह से फ्राए करने वाले हूँ, मैंने याप फिस को करती समय एक बात ध्यान में रखना है कि कभी कभी फीस चटक नहीं लगता है जब आप तेल गरम तेल में डालते हो तो उससे पेले आपको गरम तेल में थोड़ा सा हल्दी पाउडर जरूर डालना है इससे फीस कभी नहीं चटकेगा और मसाले में मैंने लिया याँ पे दो मि हुमेड जिराफ फाउडर हुमेड चिली फाउडर और स्वादनुसर नमा और हल्डी और मैंने थोड़ा सा यहां पर धनिया भी काटी आए क्योंकि यह फिस जब करी बन जाएगा तो उससे यह एट कर लूगी मैं अब मैंने तेल को गरम कर लिया था तो मैंने यहां पर अनियन डाल लिया है जो चौपकर के रखा हुआ था और इसको में गोल्डन ब्राउन होदे कर पकाऊँ अब इसमें जाब ताल रही हो अध्रब लसुम का पेस्ट इसको दो मिनिट पकाने के बाद इसका कच्चा पर नि अधरग लसुम का पेस्ट को दो मिनिट हो चुका है अब मैं इसमें डाल रही हूँ टोमेटो जब क्या हुआ अमेटो अब मैं इसको तब तक पकाऊँगी जब तक ये तेल छोड़ने ना लग जाए अब ये तोमेटों आप यहां पे तेल छोड़ चुका है अब मेश इसमें डाल ह्वान मसाले मजिए मसाले जीरा की पर पफ debon लिया था उसको डाल रहा हूं मैं डाल रही हिं हलती पफ्रेज़्द ओडर équचिश से बाल रिए और ऑर प्रवक्रमीय जी लनमीर्स पाउडर, यह ज्याधा तीखा नहीं है तो मैंने थोड़ा ज्याधा ही ले लिया है, अब मैं इसको पकाऊंगी, इसके बाद यह अच्छे से पकने के बाद में ही हाँ आप यहाट करेंगी गरम पाने, मसली पब चुकाए अब मैं इसमें डाल रहे हूं गरेम पाने इसमें उबल आ चुकाए अब मैं इसमें डाल रहे हूं फ्येस अब मैं इसको दो मिनट के लिए इसमें पकाऊंगी फीस को क्रेवी के साथ उसके बाद मैं इसमें धन्या एट करूंगे यह पक चुका था तो इसमें मैंने डाल दिया है उपर से धन्या को गर्णिस कर दिया है देखने में कितना सुन्दर लग रहा है ना हो गया ना एक कम मसालों में टेस्टी फिस तयार फिस करी तयार